स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास सिक्स मैथ्स का चैप्टर फोर, उसकी एक्सरसाइज 4.3 हम आज इस वीडियो में करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन इसमें हमें बोला गया, हमें एक फिगर दिखाई गई है यहाँ पे। इस फिगर के अंदर हमें जो एंगल्स हैं उनके बारे में हमें बताना है। तो कौन कौन से एंगल हैं, जैसे आपने अगर इंट्रोडक्शन वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा, जैसे इसमें एक एंगल ए बन रहा है, जहाँ पे हमारे वर्टेक्स होते हैं, वहाँ जहाँ से हमारी आर्म्स निकलती हैं, जहाँ से रेज निकलती है, वो हमारा वर्टेक्स होता है। वहीं पे हमारा जो है एक एंगल बनता है। जैसे ये सब हमारे एंगल बन रहे हैं। तो एंगल ए हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एंगल बी, एंगल सी और एंगल डी, ऐसे भी लिख सकते हैं। नहीं तो आप इसको चाहो तो आप इसको दूसरे तरीके से भी लिख सकते हो कि एंगल डी ए बी। अब इसमें एंगल ए की बात हो रही है, एंगल डी ए बी जो भी हमारा बीच में आएगा ना उसी एंगल की बात हो रही है। दूसरा लिख दो A B C, angle A B C, यानी कि पहले एंगल ए की बात हो रही थी, अब एंगल बी की बात हो रही है। अब हम लिखेंगे बी सी डी, एंगल का सिंबल लगाना है, बी सी और डी। अब कौन सा एंगल बीच में आ गया, सी। अब इसकी बात हो रही है, आप लिखेंगे सी डी ए, तो अब लिखेंगे एंगल सी डी ए। अब एंगल डी की बात हो रही है, तो इस तरीके से भी लिख सकते हो, इस तरीके से भी लिख सकते हो, दोनों तरीके में से कोई भी लिख सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमें बोला गया है, in the given diagram name the points in the interior of D O E. अब जो हम पहले इसमें डी ओ ई, ये वाला जो हमारा एंगल है डी ओ ई, इसके अंदर जो इंटीरियर पॉइंट है हमें वो बताना है। तो डी ओ ई के अंदर कौन सा पॉइंट पड़ रहा है आप देख के बताओ। डी ओ ई के अंदर कौन सा पॉइंट आ रहा है इसमें, इसके अंदर जो पॉइंट आ रहा है डी ओ ई के अंदर वो हमारा आ रहा है अंदर के साइड, देखो इस साइड पे, यहाँ पे कौन सा आ रहा है, ये आ रहा है हमारा ए पॉइंट। तो यहाँ लिखेंगे हम पॉइंट ए, ए इसके आगे पॉइंट लिख देंगे या फिर पॉइंट ए करके लिखेंगे, पॉइंट ए। उसके बाद interior of angle E O F, अब एंगल ई ओ एफ ये है हमारा। अब इसके बाहर कौन सा पॉइंट आ रहा है, ये आ रहा है बाहर, और इसके बाहर ये भी आ रहा है, ए भी आ रहा है, इस इसके बाहर ई ओ एफ के बाहर तो सी भी आ रहा है और ए भी आ रहा है। तो angle C O sorry angle C भी बाहर आ रहा है, एंगल ए भी बाहर आ रहा है, और जो है इसमें एंगल डी भी है वो इसके बाहर ही है। देखो ये वाला भी, वैसे तो ये कौन सी लाइन के ऊपर है, अभी तो सिर्फ एंगल कौन किस कौन से एंगल की बात कर रहे हैं, एंगल ई ओ एफ। अब इसके बाहर जो भी आएगा वो भी लिखेंगे, एंगल सी, एंगल ए और एंगल डी भी इसके, और जो point sorry point C, point A, point D, ये तीनों इसके बाहर आ रहे हैं। तो एक्सटीरियर में आ जाएगा सी, ए और डी, इसके आगे आप पॉइंट लिख लेना। ऑन ई ओ एफ, अब जो हमारा ई ओ एफ है उसके ऊपर कौन सा आ रहा है, ई ओ एफ, इसके ऊपर कौन सा पॉइंट आ रहा है हमारा, इसके ऊपर जो है हमारा कौन कौन सा पॉइंट आ रहा है, ई भी इसके ऊपर आ रहा है, बी भी इसके ऊपर आ रहा है, ओ भी इसके ऊपर आ रहा है, ठीक है, और एफ भी जो है वो इसके ऊपर ही आ रहा है। तो हम लिखेंगे इसके ऊपर ई बी ओ और एफ, ये जो है चारों पॉइंट इसके ऊपर आ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे हमें एक रफ डायग्राम बनाने के लिए बोला गया है जिसके अंदर टू एंगल्स हमें बनाने हैं। वन पॉइंट इज कॉमन होना चाहिए, दूसरे वाले में टू पॉइंट कॉमन होने चाहिए, फिर थ्री पॉइंट कॉमन होने चाहिए, फिर फोर और उसके बाद वन रे जो है वो कॉमन होनी चाहिए। ऐसे हमें क्या करने हैं, दो एंगल्स ऐसे बनाने हैं, ठीक है। तो पहला एंगल मैं अगर आपको ऐसा बनाती हूँ इस तरीके से, इस तरीके से पहला एंगल बनाया जाता है और उसके बीच में इसको मैं दोबारा बनाती हूँ। हमने जो एंगल बनाना है वो इस तरीके, जिसके लिए हमें वन पॉइंट कॉमन चाहिए ना, तो इसमें हमारा जो एंगल बनेगा तो इसको हम इस तरीके से बनाएंगे, एक इस तरीके से आएगा और एक जो है हमारा एक रे हमारी यहाँ से निकलेगी। अभी मैं आपको समझाती हूँ कैसे करना है ये। और एक रे जो है वो हमारी यहाँ से निकलेगी, यानी कि ये हमारा जो है एंगल इस तरीके से बनेगा, ठीक है। ये जो है इसका एक कॉमन पॉइंट हो गया ओ। अब ये जो है रे, इसको हम नाम दे देते हैं ए, ये हो गई बी, ये हो गई सी, सबके अपने पॉइंट बनाने हैं यहाँ पे सी, और यहाँ पे ये हो गया डी। अब इसके अंदर हमारा उन्होंने बोला है कि दो एंगल्स होने चाहिए, एक एंगल हमारा ये बन गया और दूसरा एंगल हमारा ये बन गया। अब इसके अंदर एक कॉमन पॉइंट जो है हमें बताना है, यानी कि ए ओ बी के अंदर और बी ओ डी के अंदर कॉमन पॉइंट कौन सा आ रहा है। कॉमन पॉइंट जो आ रहा है वो हमारा ओ आ रहा है। इसको मैं ऐसे भी बना सकती थी, ऐसे करके, ठीक है, तो ये दो एंगल बन जाते, लेकिन तो उसमें क्या होता, ये भी हमारा जो है वो कॉमन आ जाता। अगर मैं इस तरीके से लूँ ए ओ बी और बी ओ सी, ये दो अगर एंगल मैं इस तरीके से बनाती तो उसमें जो ये पॉइंट है ये भी हमारा कॉमन आ जाता। इसलिए इसको इस तरीके से बनाया गया है कि दो एंगल्स बन जाएंगे इसके अंदर और एक कॉमन पॉइंट हमारा ओ आ जाएगा इसके अंदर। तो ये हमारा एंगल इसके लिए ठीक रहेगा ए के लिए। बी के लिए हमें बोला है कि टू पॉइंट इन कॉमन, कि दो एंगल होने चाहिए और उसमें दो पॉइंट कॉमन होने चाहिए। तो हम इसके लिए ये वाला जो है अब हम बना सकते हैं ऐसे, और इसके लिए ऐसे, और यहाँ से जो है वो ऐसे, ठीक है। अब जो है इसमें देखो एक एंगल ये हो गया और एक एंगल, दो एंगल हो गए। अब जो है इसमें हमारे दो कॉमन पॉइंट बन सकते हैं, एक हमारा कॉमन पॉइंट हो गया ओ और एक हमारा कॉमन पॉइंट हो गया बी। तो ये जो सेकंड बी वाला है ना, उसके लिए हमारा ये वाला फिगर ठीक रहेगा, लेकिन ए वाले के लिए हमारे लिए यही वाला फिगर ठीक रहेगा, क्योंकि इसके अंदर हमें वन कॉमन पॉइंट जो है वो बताना है। तो वन कॉमन पॉइंट के लिए हमें यही वाला फिगर बनाना पड़ेगा ताकि हमारा वन कॉमन पॉइंट है। उसके बाद सी, अब हमें थ्री कॉमन पॉइंट चाहिए। तो थ्री कॉमन पॉइंट बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम फिगर यही बनाएंगे। अच्छा, थ्री कॉमन पॉइंट बता बनाने हो चाहे फोर कॉमन पॉइंट बना, पॉइंट बताने हो, फिगर हम यही बना लेंगे अब दोनों बार में। इस तरीके से बना लो, थोड़ा सा बड़ा बना लो और इस तरीके से, और इसमें पॉइंट अब ज़्यादा दे दो, ठीक है। ये हमारा हो गया ए, ये हो गया हमारा बी, और यहाँ ये बी पॉइंट हो गया ना, और ये हो गया हमारा सी, साथ में यहाँ पे एक डी पॉइंट भी दे दो, और यहाँ पर ओ हो गया। अब थ्री कॉमन पॉइंट कौन से हो गए? ओ, डी और बी, दो एंगल्स हो गए और तीन कॉमन पॉइंट हो गए, ओ, डी और बी, ठीक है। फोर कॉमन पॉइंट के लिए भी सेम ऐसा ही फिगर बनाओ, ठीक है, इस टाइप का ही फिगर बनाओ और उसमें जो है अब तीन पॉइंट बीच में दे दो। कौन कौन से? अब यहाँ पे पहले इसको ऐसे बना लो, फिगर आपका बी का, सी का और डी का सेम बनेगा, बस पॉइंट में फ़र्क आएगा, ठीक है, इस तरीके से। अब ये हो गया हमारा जो है ए ओ, ये हमारा हो गया बी, ठीक है, इसको नाम दे दो बी और यहाँ पे नाम दे दो सी। तो ये हो गया ए, यहाँ पे एक पॉइंट कॉमन हो गया ओ, दूसरा पॉइंट बी हो गया, तीसरा पॉइंट यहाँ पे डी दे दो और तीसरा यहाँ पे डी के बाद ई दे दो। तो कौन से फोर पॉइंट कॉमन हो गए? ओ, ई, डी और बी, ठीक है। और हमारे ये दो एंगल्स भी, टू एंगल्स भी बन रहे हैं। और अब हमें ई में बोला गया है कि हमें वन रे जो है वो कॉमन चाहिए। वन रे कॉमन कैसे बनेगी? अब वन रे इन कॉमन, हमें ऐसा एंगल बनाना है जिसमें एक रे कॉमन हो, तो एंगल हमारा सेम वैसा ही बनेगा। ये जो रे है अब कॉमन आ जाएगी, ठीक है। ये वाली जो रे है वो क्या आएगी? कॉमन आ जाएगी ये रे। तो इसको नेम दे दो बी, इसको नेम दे दो ए, इसको नेम दे दो सी। ये आपने सब स्केल से बनाना है। इसको नेम दे दो ओ। तो जो ए ओ रे है, यानी कि बी ओ ए में और ए ओ सी के अंदर जो कॉमन रे है वो है ओ सी, ठीक है। इस तरीके से हम एक कॉमन रे बना सकते हैं ओ सी। तो यहाँ पर हमारा, सॉरी ओ सी नहीं है, ये ओ ए है। हमारी कॉमन रे कौन सी आई है इसमें, दोबारा देख लो। इस तरीके से आपने बनाना है फिगर ऐसे, और बीच में से आपने लाइन ड्रॉ कर देनी है। ये आपका जो, जो है वर्टेक्स ओ है, यहाँ पे आपने ए दे देनी है, नेम दे दो, यहाँ पे बी दे दो, यहाँ पे सी दे दो। अब जो इसमें ओ ए जो रे है वो हमारी कॉमन है बी ओ ए में और ए ओ सी में, तो इसका आएगा ओ बी जो हमारी रे कॉमन है। आपको इसमें क्या करना है, इसमें सिर्फ फिगर बनाना है, आपको कोई नेम नहीं लिखना, सिर्फ हर एक के आगे आपको एक फिगर बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो ये एक्सरसाइज है 4.3 ये हमारी कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करें। Thank you.